नमस्कार दोस्तों, तीज त्यौहार और धर्म चैनल में आपका स्वागत है। आज 2 अक्टूबर दिन बुधवार भयंकर और महासूर्य ग्रहण आज लगने वाला है। कौन सी है वह कुछ किस्मत राशियां जो इस सूर्य ग्रहण के बाद पूरी तरह से बदलने वाली है, जिस राशि के जातकों को मिलने वाला है अपार धन और मिलने वाली है खुशियां। छह राशि जिनकी किस्मत पूरी तरह से बदलने वाली है और कौन सी है वह छह राशि जानेंगे आज की खास वीडियो में। और ऐसी कौन सी गलतियां हैं जिनको भूल कर ना करें और सूर्य ग्रहण के दौरान छह राशियों को क्या उपाय करनी चाहिए जिससे उनकी किस्मत ज्यादा चमके, बाकी की छह राशियों के लिए कौन से उपाय है, सब कुछ अंत तक बने रहिए। आपको जाने को प्राप्त होगा 2 अक्टूबर आज 2024 को वलयाकार सूर्य ग्रहण, जिसे रिंग ऑफ फायर भी कहा जाता है। यह ग्रहण पितृपक्ष के आखिरी दिन सर्वपितृ अमावस्या पर लग रहा है। इस दिन पितर धरती लोक से विदा होते हैं। सूर्य ग्रहण के दिन शनि व केतु की स्थिति खास मानी जा रही है। सूर्य ग्रहण के दिन शनि अपनी स्वराशि कुंभ में विराजमान रहेंगे और उल्टी गति यानी वक्री चाल से भ्रमण करेंगे, जबकि केतु कन्या राशि में चंद्रमा के साथ संचरण करेंगे। कन्या राशि में ग्रहण के दिन एक साथ चार ग्रह विद्यमान रहेंगे। यह सूर्य ग्रहण कन्या राशि में लगेगा। जाने 2 अक्टूबर को लगने वाले सूर्य ग्रहण का समय, ग्रहों की स्थिति। हिंदू धर्म में सूर्य ग्रहण को शुभ नहीं माना जाता है। सूर्य ग्रहण देश में नजर नहीं आने के कारण इसका प्रभाव सीधे तौर पर नहीं पड़ेगा। हालांकि पितृपक्ष के आखिरी दिन सूर्य ग्रहण लगने के कारण इसका महत्व बढ़ रहा। आज साल का अंतिम और आखिरी सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है और आज है पितृ अमावस्या। तो ध्यान से आज कुछ सावधानियां जरूर बरतें और विशेष उपाय करें। आज जो सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है, यह सूर्य ग्रहण पूर्ण सूर्य ग्रहण न होकर बलियाकार में लगेगा, जिसे रिंग और फायर कहा जाता है, जिस दौरान कुछ स्थानों पर ग्रहण के चलते आसमान में आज का गोला नजर आएगा, जिसकी वजह से कई राशियों की किस्मत बदलने वाली है। बुलाया कर रिंग के कारण चंद्रमा पृथ्वी से दूर होता है, जिसकी वजह से उसका आकार बदल जाता है। यह तब देखने में छोटा लगता है। सूर्य ग्रहण के दौरान यह सूर्य को पूरी तरह नहीं ढक पाता, इस कारण सूर्य के किनारे दिखाई देते हैं और पृथ्वी से इस नजारे को देखने में ऐसा लगता है जैसे आसमान में कोई आग की रिंग है या सूर्य ग्रहण छह घंटे से ज्यादा चलेगा। आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि इस साल 2024 में चार ग्रहण लगने थे, जिसमें दो सूर्य ग्रहण तो दो चंद्र ग्रहण, जिसमें से यह साल का अंतिम सूर्य ग्रहण है। सूर्य ग्रहण के दौरान महिलाएं ज्यादातर परेशान रहती हैं, खास तौर पर प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए यह चिंता का विषय है। इस दौरान क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए और इसका सही समय क्या रहेगा, कौन से समय यह ग्रहण दिखाई देगा, सब कुछ जानेंगे। परंतु वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय माता दी जरूर लिख दें।
सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण, दोनों ही ग्रहण तेज से भरे हुए होते हैं, परंतु सूर्य ग्रहण का असर ज्यादा देखने को मिलता है, क्योंकि सूर्य ग्रहण के अंदर और भी ज्यादा तपस होती है। क्योंकि जो प्रेग्नेंट महिलाएं होती हैं उनको इस समय सावधानी बरतने की जरूरत होती है, क्योंकि उनके पेट में पल रही संतान और उसके भविष्य के लिए यह चिंता का विषय है। क्योंकि साइंस तो इस खगोलीय घटना मानता है, परंतु हमारे हिंदू धर्म के अनुसार और धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जो हमारे बुजुर्ग है वह ऐसे अशुद्ध मानते हैं, क्योंकि ग्रहण जब भी पड़ता है उस समय अशुद्ध का होता है, उसे समय नकारात्मक चीज ज्यादा हावी होती है। ऐसी समय में हमारे बुजुर्ग कहते हैं कि गर्भवती स्त्रियों को पेट पर गेरू का लेप लगाना चाहिए, जिसे संतान स्वस्थ हो और उसे पर किसी प्रकार का ग्रहण का असर न आए। कई बार अपने आसपास देखा होगा कि जो महिलाएं ग्रहण को लेकर साधारण सी बात समझती हैं, अक्सर जब संतान का जन्म होता है तो किसी के होंठ कांटे होते हैं, तो किसी के हाथ में कुछ ना कुछ निशान होता है या ग्रहण की कुछ निशानियां होती हैं। इसलिए महिलाओं को सावधानी बरतने के लिए और कुछ उपाय करने के लिए कहा जाता है। डर के दौरान महिलाओं को चाकू से हाथ नहीं लगना चाहिए। सूर्य ग्रहण का सूतक काल 12 घंटे पहले ही लग जाता है। जब सूर्य चंद्रमा पृथ्वी तीनों एक सीधी रेखा में आती है, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर नहीं पड़ता, उसे बीच पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है। और जब सूर्य ग्रहण लगता है, जो कि आज 2 अक्टूबर सूर्य ग्रहण लग चुका है, जिसका भारत के हिसाब से सही समय आप लोग नोट करें, यह ग्रहण आज रात नौ बजकर तेरह मिनट से प्रारंभ होकर सुबह के तीन बजकर सत्रह मिनट में समाप्त होगा। अब आप लोगों के मन में प्रश्न होगा कि रात के समय में कौन सा सूरज निकलता है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, भले ही भारत में इस समय रात का समय होगा, परंतु अन्य दूसरे देशों में इस समय सूर्य निकल रहा होगा। अब सूर्य ग्रहण भारत के अलावा अन्य देशों में लगे तो इसका असर संपूर्ण पृथ्वी पर पड़ता है, क्योंकि पृथ्वी पर आने वाली सूर्य की किरणें एक ही स्थान से आती हैं। कोई अलग-अलग सूर्य तो है नहीं जो भारत या अन्य देशों में इन चीजों को मिलाकर देखा जाए, इसलिए सभी को सावधानी बरतने के लिए कहा जाता है। तो ऐसी में गर्भवती महिलाओं को अपनी एक पेट पर गेरू का लेप लगाना है। गर्भवती महिलाओं के अलावा अगर आपके घर में कोई पशु पक्षी कोई भी प्रेग्नेंट अवस्था में है तो उनके साथ में भी आप यह उपाय करें। साथ ही आप गाय के गोबर का लेप भी लगा सकते हैं और ग्रहण के दौरान खाने पीने की चीजों में तुलसी के पत्ते डालकर खाएं और ग्रहण के समय आप सभी को भगवान शिव के महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना है।
साथ इस दिन कौन सी अच्छी रशियन है जिनकी किस्मत बदलने वाली है। चलिए जानते हैं। आप सभी को बताएं कि आज 2 अक्टूबर का दिन और सूर्य ग्रहण का दिन है। सर्वपितृ अमावस्या है, साल का आखिरी और दूसरा सूर्य ग्रहण 2 अक्टूबर आज है। यह सूर्य ग्रहण 6 घंटे 4 मिनट तक रहेगा। इस सूर्य ग्रहण के दिन सर्वपितृ अमावस्या है, जो अश्विन अमावस्या तिथि को पड़ता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूर्य ग्रहण हमेशा अमावस्या के दिन ही लगता है, जबकि चंद्र ग्रहण पूर्णिमा के दिन लगता है। सूर्य ग्रहण लगने के 12 घंटे पहले ही सूतक काल लग जाता है। इसमें कोई भी मांगलिक कार्य नहीं होता है। सूतक काल में भोजन बनाना, खाना, पूजा पाठ आदि नहीं करते हैं। जिनमें से पहले राशि है वृषभ राशि। ज्योतिष गणना के अनुसार साल का अंतिम सूर्य ग्रहण वृषभ राशि के लिए शुभ रहेगा। इस समय आपको तनाव से छुटकारा मिल सकता है। साथ ही सूर्य के शुभ प्रभाव से हर कार्य में सफलता हासिल होगी। इनमें से दूसरी राशि है कन्या सूर्य ग्रहण। कन्या राशि वालों के लिए सकारात्मक प्रभावों से भरा है। आपको कार्यों में सफलता मिलेगी। साहस और आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। अपनों से रिश्ता और मजबूत होगा। इनमें से तीसरी राशि है तुला। यह समय तुला राशि के लिए लाभदायक रहने वाला है। इस राशि के जातकों को करियर में तरक्की मिलने की पूरी संभावना है। सूर्य के शुभ प्रभाव से आपको पार्टनरशिप से लाभ होगा। व्यापार में उन्नति होगी। इनमें से चौथी राशि है वृश्चिक राशि। साल का आखिरी सूर्य ग्रहण वृश्चिक राशि के लिए फलदायी है। इस राशि के व्यापारियों के लिए ये समय और भी शुभ माना जा रहा है। आपको लाभ के नए अवसर प्राप्त होंगे। इस दौरान आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। साथ ही सभी समस्याओं का निवारण होगा। इनमें से पांचवी राशि है धनु राशि। धनु राशि के लिए सूर्य ग्रहण लकी साबित हो सकता है। वैवाहिक जीवन में सुख समृद्धि बनी रहेगी और आपको लाइफ पार्टनर का भरपूर सहयोग मिलेगा। इस दौरान आपकी सेहत सामान्य रहेगी। इनमें से छठी राशि है साल का अंतिम सूर्य ग्रहण मकर राशि के लिए शुभ माना जा रहा है। सूर्य के शुभ प्रभाव से यश कीर्ति में वृद्धि होगी, साथ ही मान सम्मान बढ़ेगा। सभी रुके हुए कार्यों को गति मिल सकती है। बाकी की राशियां जिनको अपने उज्जवल भविष्य और अपने ऊपर आने वाले इस ग्रहण के दुष्प्रभाव के लिए ग्रहण के दौरान गायत्री मंत्र और हनुमान चालीसा और भगवान शिव के महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना चाहिए, ताकि उनके ऊपर किसी भी तरह का अशुभ दोष न आए और ग्रहण के को प्रभाव से बच जाए। और अब आपको बताते हैं ग्रहण के दौरान किए जाने वाले उपाय। सूर्य ग्रहण के लिए 5 उपाय है जो आज आपको करनी है, जैसे कि आप गेहूं, गुड़ और तांबे का दान दें।
पति पत्नी में से किसी एक को गुड़ से परहेज करना चाहिए। छह नारियल अपने सिर पर से वार कर जल में प्रवाहित करें। मुफ्त की चीज न लें, मां का आशीर्वाद सदैव लें और चावल दूध का दान करें। जौ को दूध या गौमूत्र से धोकर बहते पानी में बहाएं। ऐसा कहा जाता है कि सूर्य के पीड़ित होने से पितृदोष भी बनता है और सूर्य के राहु के साथ होने से सूर्य ग्रहण दोष उत्पन्न होता है। सूर्य ग्रहण कुंडली के किसी भी भाव, खाने या घर में हो तो वह उस भाव के फल खराब कर देता है। ऐसे में उसके उपाय करना जरूरी है। इस ग्रहण के क्या-क्या दुष्प्रभाव होते हैं जिनसे बचना जरूरी है, चलिए जानते हैं। सूर्य ग्रहण से व्यक्ति कभी भी जीवन में स्टेबल नहीं हो पाता है, हड्डियां कमजोर हो जाती हैं और आत्मविश्वास में कमी हो जाती है। पिता से सुख भी नहीं मिलता और राज या सरकार की ओर से दंड मिलता है। शरीर में अकड़न, मुंह में थूक बना रहना या लकवा मार जाता है। यदि घर पर या घर के आसपास लाल गाय या भूरी भैंस है तो वह खो या मर जाती है। यदि सूर्य और शनि एक ही भाव में हों तो घर की स्त्री को कष्ट होता है। यदि सूर्य और मंगल साथ हों और चंद्र और केतु भी साथ हों तो पुत्र, मामा और पिता को कष्ट होता है। गृह कलह, असफलता, विवाह में देरी, संतान में देरी, संतान से पीड़ा, ये सभी सूर्य ग्रहण के प्रभाव है। अब इन सभी से बचने के लिए यह विशेष उपाय करें, मां का आशीर्वाद सदैव लें और चावल दूध का दान करें। जौ को दूध या गौमूत्र से धोकर बहते पानी में बहाएं। प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। मांस मदिरा से दूर रहें और आचरण को शुद्ध रखें। यदि आपके पड़ोस या घर में कोई पीपल का पेड़ हो तो उसे पानी दें और उसकी सेवा करें। सूर्य केतु की युति होने पर सूर्य ग्रहण के समय तिल, नींबू, पका केला बहते पानी में बहाएं। परिवार के सभी सदस्यों से सिक्के के रूप में पैसे इकट्ठा करें और किसी दिन पूरे पैसे मंदिर में दान कर दें। तीज त्यौहार और धर्म चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से करके वीडियो को लाइक और शेयर कर दे। कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिख दें।